सबसे भर उसेमंद न्यूज चानल इंटिया न्यूज उत्तर प्रदीश उत्राकर्ण मैं हूँ आपके साथ मनीशर शर्मा और वक्त हो चला है हमारी खास पेशकर्ष स्पेशल रिपोर्ट का जिसमें आज हम बात करेंगे अगनिवेर जबानों की रिटार्मेंट के बाद मिल ने बड़ा फैसला लेते हुए कहा है कि अगनिवीरों को योपे पिलिस और पी एसी में आरक्षण का लाप दिया जाएगा सीम योगी ने अपने ट्वेट हैंटर पर दरसल इसकी जानकारी देते हुए एक वीडियो भी साजा किया है वहीं उत्तराखण के मुख्यमंतरी प अगनिवीर की योजना भारते सेना में इसी तिस से आगे वढ़ाई गई है युवाओं के मन में एक उत्सा है दस लाग अगनिवीर भारते सेना के अगनिपत के मजबूत जवान के रूप में अपनी सेवा देने के लिए आगे वढ़ रहे हैं आज अगनिवीर में जहां य उन्हें सेना में भी अच्छा उसर प्राप्ट होने वाला है पेरामिलिटरी में, सिविल फुलिस में और वीविन्निस सेक्टर में भी उन्हें समाय जन करने के लिए व्यवस्था दी जा रही है D.S.F. ने, C.R.V. ने, C.I.S.F. ने अन्य तमाम हमारे जो पेरा मिलिटरी हैं उन्होंने भी इस बात की गोचना की है और उत्तर प्रदेश सरकार ने भी इस बात को कहा है कि अगने पीर की यह जैसे आगे वड़ती है और जब यह अपनी सेवा के बाद वापस आएंगे तो हम उत्तर प्रदेश पुलिस सेवा में पि-ए-सी में इन नौजवानों को प्रात्मिकता के आधार पर समायुचन की एक सुविधा देंगे प्रदानमंत्री जिने जिस परकार से अगनी वीरों को हर सेक्टर में प्रात्मिकता देने की जो बात की है और निश्चित रूप से वो बहुती स्वागयत युद्ध कदम है मैं प्रदानमत्री जी का धन्यवाद करता हूँ और राजी के अंदर भी हम जो हमारे अगनी वीर अपनी सेवा के बाद आएंगे सभी अगनी वीरों को हम आरक्षन भी देंगे और जिन जिन विवागों में उनकी सेवाएं ली जा सकती है उन सब में हम सेवाएं लेंगे वो थमने का नाम नहीं ले रहा है एक तरफ अब इस पूरे विवाद क्योंकि 2023 में जब केंद्र सरकार के द्वारा अगनी वीर योजना को लागू करने की बात कही कही थी तो देखे इसी पर आज हम चर्जा करेंगे हमारे साथ कुछ खास मेमान चोड़ रहे हैं आप सभी का तारूप उन से करबा देती हूं अब एक एकर चाय हरियाना हो उत्रा खंड हो या फिर अप उत्तर प्रदेश की बारी हो इन तीन राज्यों में लगातार इस आरक्ष्ण दीजाने की बात कही जा रही है क्या लगता है क्या क्योंकि अखिलेश यादफ कह रहे हैं कि आप मजबूत नहीं आप तो बेबस कर रहे हैं सेना को आप तो सेना को कमजोर करने का काम कर रहे हैं और सत्ता आते ही हम तो 24 घंटे के अंदर से रत करेंगे उनका ट्वीट भी आया था सामने जी देखें यहीं तो सबसे बड़ी बिदमना है कि इस तरह जो राजनीत इस लेवल की हो रही है उस लेवल की राजनी से ले करके युवाओं को अगर रूजगार देने से ले करके अगर एक प्रसिक्षण की बात्या है बेतन प्रसिक्षण इन सारी चीज़ों को अगर देखा जाए तो भाविस की एक लॉंग टाइम की यह उजना है और कई कंट्रियों में आप देखेंगे तिस तरह के चीज़ें डिखन्स के ट्रेंणिंग को लेकर के चीज़ें चलती रही है और उनको कुछ एक लिमिट टाइम तक वहां पे नोकरी भी दी जाती है दूसरी प्रात्मिक्ता यह है कि अगर कहीं सेना में भरती होने की या उसकता पड़ती है और कमी आती है कोई बिस्यूद होता है कोई बड़े लेबल की चीज़ होती है तो उसमें अगर यूआ ट्रेंड हैं जो भी लोग हैं इस तरह के चीज़ें तो इनको आसानी पे वहां जाने के लिए जो है आसकता नहीं पड़ेगी और इनको मौका दिया जाएगा और रही बात यहां पर चुनाओ से तो चुनाओ के पहले जो चीज़े थी और चुनाओ के बार जो चीज़े क्लियर आई है उसमें अब यह अंतर खुल करके आ गया है कि जो नौकरी में परसेंटेज छूट की है जो अब तक दे चुके हैं जिसमें उत्राखन भी है और सबसे बड़ी चीज यह है कि जो परसेंटेज छूट की बात की जा रही है और उसके साथ एक टेस्ट जो होता है दो चीज़े एक टृइनिंग परियर्ट सेले करके आपकी जो नौकरी की जो एक सांता है उस रिपोर्ट कार्ट के आधार पर अगर आपको देखा जाएगा कि आप इस पे आपको बहुत अच्छा है तो नंबर गेम के आधार के भी आपको प्रश्य दी जाएगी और आपक कि आपको जो नोकरी ये पर्मानेज नहीं रखेंगे उसको इस बार गौर्णमेंट क्लियर कर दिया है कि आपको नोकरी में रखा जाएगा लेकिन अगर आप एक अच्छे हैं और आपका रिपोर्ट कार्ड अच्छा है तो आप सेना को हमेशा ये मान के चलिए कि वेल दीश्ब्लीन के सबीक्रा को होता है तो जिसे अप सेना में भुरती हो जाते हैं तो फालो करना आजमें के लिए दिमांगे भर जाता है लहीं हमें इसको फालो ही करना है अगली बीर के जो बच्चे हैं भी कुछ बच्चों से वेरी बात भी तो उनके दिमाग में अभी भी कही तरीके की बतर जो है एक confusion है कि हम जो पांच साल बाद रिकार होंगा हम में पांच साल बाद रिकार लिया जाएगा तो हम क्या करेंगे वाश्चों कि अपको चूट मिलेगी और कुछ ऐसे संस्थान है जो हैं जो हैं टू हैंट उठार के दख लेंगे जैसे सेना के लोग हैं उनको जब रिटायर होते हैं तो उनको भी बहुत ऐसे संस्थान है उनको हैं टो हैं नोपनी बिल जाती है और अच्छे पैसे भी मिलती है और एक गूप लिए तरीके से से मान लिया जाए कि रिफॉर्म करने के बाद क्योंकि आरक्षन की बाद पहले तो आड़ नहीं की गई थी पहले तो यह कहा गया था कि हम सेना को युवा बना रहे हैं उसे मजबूत करने के उद्देशे के साथ अगनिवीर और उसके बाद पात साल बाद क्या होगा उसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी अब रिफॉर्म किया जा रहा है कि आपको अलग-अलग से अस्थानो में और अलग-अलग विभागों में अरकशन दिया जाए तो क्या यह विपक्ष के लिए कि जवाब के तर पर इसे माना जा सकता है कि सरकार का जवाब है यह विपक्ष को司रकार को लेकर घेराफ कर रहा था योजना को लेके पकर कर अचार कर देने की कि अब जो भाजबस सासित राज़ी हैं वह चीज को और आगे बढ़ा रहे हैं वह अरक्षण देने की बात कर रहे हैं हमारी घमी सरकार ने तो एक काम किया है इन्होंने काया कि हम सभु गाह और समु गाह की नौकरियों में भी आरक्षण देंगे उनको जिलादिकारी का हमारे साथ संजे श्रिबास्तव जी जुड़े हुए है रेजिडेंट एडिटर के तौर पर संजे श्रिबास्तव जी क्योंकि यह काफी महत्पूर्ण हो जाता है कि उत्राखण में इस बात का कहना की आरक्षण दिया जाएगा कितना प्रभाव पड़ेगा अगनीवीरों पर या जो चाहना चाते हैं अगनीवीर योजना का हिस्सा बनना चाते हैं उनके उपर किस तरह का इंपैक्ट होगा संतुष्टी होगी अब उनको की चलिए अब रेटार्मेंट के बाद भी हमारे पास एक पॉच्छिर्टी है हमा अगनीवीर योजना लाते हैं तो सबसे पहले मैं कहूंगा विपग्च बीरोत के लिए बीरोत कर रहा है बीरोत के लिए बीरोत नहीं कर रहा है तो सही सुझाओ दी और अगर उस सुझाओ पर इंप्लिमेंट नहीं होता तो सरकार दोसी है योगी सरकार ने जो नेड़े लिया अपनी बीवेक से लिया धामी सरकार ने जो नेड़े लिया अपने बीवेक से लिया राज की इनकी जरूरत है, सारे एक्सपर्ट कहते हैं, कि अभी इसमें थोड़ा सा अगर आप लोग सुझाओ दो, थोड़े से चेंज में अगर इसमें चीजों में परिवर्टन आ गया, तो इन फ्यूचर, रस्या, रस्या की मैं बात करता हूं, जैसे अभी हमारे यूपी के बिरोच है, यई इसका मकसद है, लेकिन क्या विपक्ष क्या कर रहा है, विपक्ष परदर्षित किया, मैं किसी को भी कि Allah को सब्सक्राइब पनाए जाएगा, तो इसको पनाए जाएगा, जो आदमी फौच में उचे लेबल पर जासकता है, जिसने अच्छा काम किया है, जो पढ़ा के लिए अपने सार्थक सुझाओ दीजिए और उस सुझाओ पे अगर सत्ता पक्ष अमल नहीं करता तो आपको सदन से लेके सदन भी रोज करने का अधिकार है आप कीजिए न आप क्यों लोगों को बरगला रहे हैं फुसला रहे हैं एक अपोचनेटी खुली है उस अपोचन से कहा हमारी समझते तुझाओ के साथ इन भी पक्ष के लोगों को सुझाओ करना चाहिए मनिशा अच्छा ठीक है अमली दुच्छी से मैं सवाल ले रहे हूं अमली दुच्छी एक बात समझने वाली है कि एक टाइम पीरेड होगा कि आप चार या पास साल अगनीवीर बागों में अलने डिफेंस अब अमले के साथ आप जुड़ेंगे और वहां पर आपने सेवाइं देंगे लेकिन फिर यह तो साइकल चलते रहेगी ना आप रिटायर होते रहेंगे लेकिन क्या चो आगे जा रहे हैं उनके लिए पिर एक समयावती रहेगी कि आप B.S.F. म बने इसमयावती हैं बहां पर भी आपके लिए के लिए आप एक लिए समयावती है इसको नौकरी करेंगे यह नौकरी करेंगे जो एक पांसर की नौकरी करेंगे आपको बताया था कि जो सेना से रिटायड आते हैं वो टीम को लीड करते हैं प्रसिक्षान के अंडर खोल रहे हैं उनको ये सिकूर्टी का जो भी एजनसियां बना रहे हैं प्रसिक्षित करके और खुद वो जो है एक पेस्टेल अच्छा पेस्टेल रख़गे लोगों को न करने पड़ी आप यह बताइए कि जब कल्यान सिंग के समय में जब शिक्षा का अस्तर एस तरका था कि आप जो है इतनी मतब एजुकेशन लाइन और हाइस्पूल इंटर की परिक्षा इतनी हाड कर दी गई थी परसेंटर बहुत कम है उसी आधार पर लाइन सिंग यादो परिक्षाएं उसके पाले होती थी उसको कल्यान सिंग के गवर्मेंट में खतम कर दिया गया था एक्दम इस्टिक कर दिया जाए कि एक स्पूल पर नकल नहीं होगा चाहे कोई पास हो या फिर किसी लेबल का कोई किसी करनेता कर लड़का हो अगर नकल करते हुए पकड़ा हैं मैंनिशा यह मतलब एक तोचने की बात है अगर आप फेल होते हैं तो ऐसा नहीं है कि आप फेल हो गए तो आप आगे नहीं बढ़ता होगे वही कंडिशन जब मुलायन सिंग यादर दुबारा आते हैं तो इन्होंने बोल दिया कि मैं हर विद्याले पे नकल कराऊंगा सब को पास कराऊंगा और यह जो नकल विहीं परिक्षा में जो है को है इसको मैं भंग करता हूं और एक जट्चे से इसको बहुमत मुलती है और आगे बढ़ते हैं उसके उसके दिखिए अब यह मतलब एक जो चैन पूलिंग है उस चैन पूलिंग में अगली गवर्मेंट जब रखेज़ करते हैं है कि अबैदे निकालते हैं है हुथ फो सकते हो कि क्या होगा जो नकल का पास हुआ है जो पढ़ाई के दम पे पास हुआ हूं कैसे पूरा सकते हैं आप क्वालिटी पुदार नहीं कर सकते हो राजमीत के उस चक्र में फंस करते हैं आप लोगों को युवाओं को बंगला रहे हो युवाओं को अच्छा लेकिन अम्ली पुरुचा भी आखिलेश यादव तो इसको एक नेरेटिव सेट कर रहे है ना लोगों के बीच में वो जो है अपका लोगों अडर की बाप करिए आप लॉइन ओर ने कहां आपका लोगों अडर तो ऐसा था कि अभी अलक्शन में भी दिक्रा आता है था लंडे लेकर के इनके कारिकरता का उतर रहे थे उसी चीजों की वज़े से इनकी सीचे कुछ कम हुई थी पाट चावते य और अच्छा अमने इंद्र जी मैं एक सवाल ले ले तो अतुल जी से फिर उसे सवाल पर मैं आपका भी रेक्शन चाहूंगे मेरा सवाल अतुल जी से यह है कि अतुल जी क्योंकि इस योजना के हम बात कर रहे लगा था अब सरकार एक एक कर रिफॉर्म एड़ान कर रहे है कि आपको नहीं लगता है कि अगर यही जानकारी यही स्पष्टी करण यही जस्टिफिकेशन अगर 2023 में जब इसे लागू किया आज गया था आकी इंद्र के द्वारा अगनी वीर योजना को अगर तब ही से इंट्रोड्यूस करा गया होता तो विपक्ष को इतना यहीं जल्गी होती नहीं कर दो करांब अगरी उसमें ओड़ ही बात कर एक अजोग में जोड़ा नोगरी यहीं कर रहे है एक साइकिल योजना को ले कर लेकर तो करीया आप अगिनमेर यूजना में चार या पाथ साल के वा एक Health साइकेज करते रहेंगे हर पात साल बात नई अहीं जो ये यूवा आखे जा रहे वो कितने साल तक रहेंगे? मेरा समाल भी जही यहीं, लसम जाशना फिऱ जाय जाए जुभी अब बावनन की फिर उट्रवारें, उनको कितनी साल की रावन की नग्री देंगे? गितनी साल की नुक्री देंगे? लनको रिठारी में रेटार्मनल का होगा? यह तमाम चीज़ा नहीं है और बाकी है यहां पर भी दुविधा बनी हुई है अमली इंदर जी अभी यहां पर भी दुविधा है अभी यहां पर पर confusion किस्थती है यह एड-on किया जा रहा है लेकिन और add-on हो सकते हैं इसमें कि और confusion किस्थती यह जाए है कि आप आगे नौकरिया दे रहे हैं आगे बढ़ती करवा रहे हैं तो वह कितने टाइम लिमिट के लिए होंगी बिगू टिक का वाले है जब भी कोई permanent भर्तिया होंगी तो उसके लिए time period नहीं होता है जैसे अभी हमारे वरिश्योंगी बता रहे हैं कि जो आगे भर्तियां होंगी वो कितनी होंगी कि आगे की जो भर्तियां है वो अगने बीर के आधार पे नहीं है अगने बीर से जो लिकला हुआ है अगर वो बियस्द्ट की भरती में सामिल होता है तो उसको दस परसंट की छूट बिलेगी वो उसकी पर्मानेंट नोकरी है लेकिन जो अभी सर कह रहे थे कि अगने बीर का तो इसका लबो लुगाब यह है कि हाई पी अगर आपका पर्फर्मिंट बहुत अच्छा राता है तो आगे आपको यह पर्मनेंट नोकरी का ओफर गुवर्मिंट देती है कि आप इसमें पर्मनेंट आगे काम कर सकते हो रही बात वहां से जब आपका जनलेशन की जब भर्तियां हो रही है तो यह परसेंटेश है कि एक साल में जैसे वेकंसी अगर सेना की खाली होती है suppose that 20 vacancy खाली है तो 20 vacancy में ये कर क्या रहे हैं कि उसमें से 10 vacancy के लिए आपको open करेंगे बाटी जो है सिर्धी भरतियों पे अब रोग खतम हो जाएगी अब डारेक्ट अगनवीर के ज़रिये ही आप उसमें जाओगे 10% की अगर आपकी भरती निकलती तो 10% अगनवीर से रखते जाएंगे अब देखने वाली बात यह होगी कि वह पांट साल का साइकल है पांट साल में जो इनका 40% की परतियां पूरी टोटल खाली हो रही है यह एक बैकप लेकर चलना है कि 4 साल में 10-10% करके हम फील करेंगे उ जो इनको हम रिटायर पुराने लोगों को कर दे रहे हैं उनकी जो जन्रेट हो रही है वेकलिया उसको इसको क्रियेट करना है तो इनका एक चैन पूलिंग बन चुका है हम जो है 10% को नोकरी देंगे तिर अग्दे साल हम इसको भरती करेंगे फिर 10% करेंगे फिर ऐसे से कर जो एक भरत्यों का एक जो एक वह है लिमित है वो भी इनकी पूरी हो जाए ठीक है सज्जर शिवास्तव जी आप जो 10% से बाकी के बचे फिर उनके लिए क्या क्योंकि मैनत तो उन्होंने उतनी की हां लेकिन हां मेरिट के आधार पर या स्कोर के आधार पर हो सकता है कि जो इतने सारी संख्या में जो अगनीवीर बन कर तयार होंगे उनका क्या मैं आपको इस प्रसका जबाब दूं उससे पहले मैं उससे पहले उत्राखन की एक योजना है उसके बिसे में बताऊंगा क्योंकि उससे इन लोगों को सीख लेना चाहिए जब राज बना तो राज कर Europol ने एक योजरा बनाई पहले उसका नाम था उस्टन फिर उसका रखा गया उसके माद्यम उसको एजस की की रूपह समझेगा उसको एजक्शी के रूप में यूज़ कि उसके माद्यम से आज आप सचवालय विदान्सावा अब हम अपाऊगे उसके माद्यम से उस एज आप किसी का फायदा करना चाहते हो, आप किसी के लिए उमीद बनना चाहते हो, तो आपकी transparency जरूरी है, आपकी योजना में transparency अगर नहीं होगी, तो इसी तरह से मुद्डे बनते रहेंगे, और devote होती रहेंगे, आपने बात की 10% की, यह हकीकत है, कि जो 10% उन्होंने आरक्षर की बात की है, वह 10% हर आगमे की लिमिट है ना, 100% को आप कैसे आजिस कर दोगे, तो आभी परतम फेज में उन्होंने इस बात को कहा है, और उसका भी उनने क्राइटेरिया बताया है, आने वाले समय मोह सकता है, 10 को 15, 20 करें, जैसे जरूर तुमक करना पड़ेगा, मेरे पास समय का अभाव है, वरना में पूरी डेफिनेटली आपके बास सुनती, अमलींदर जी आप हमारे साथ जुड़े, तमाम मेहत्वपून पहलूं को लेकर आपने हमारे साथ चर्चा की बहुत शुक्रिया, संजिश्री श्रीबास ताफ जी आपका